और पत्नी के जिंदा रहते, साथ रहते दूसरी औरतों के साथ जाके कुकर्म करे, दुष्कर्म करे, छुप छुप के मिले, उसको धोखा दे, वो सही है। मैं बोलती हूँ ना एस्ट्रो रानी, आज बिंदी लगाई दी उसको मैंने। आज तो और भी जल्दी सुबह उठ गई थी क्योंकि रात को सो गई थी जल्दी, क्योंकि वो जो हाथ में चीरा सा लगा था उसकी वजह से एंटीबायोटिक चल रही है, तो उससे मुझे काफ़ी नींद आ रही है। तो रात को मैं जल्दी सो गई। मैंने सोचा कि चलो पहले मैं आराम कर लेती हूँ, उसके बाद काम तो लगा ही रहता है, देखी जाएगी। और ये मेरी एस्ट्रो रानी को मैंने तैयार कर दिया बिंदी लगा के। <laughs> मैं बोलती हूँ ना एस्ट्रो रानी, आज बिंदी लगाई दी उसको मैंने। स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल the lifestyle tales में। आप अपना इतना कीमती वक्त निकाल कर मुझसे मिलने आते हैं, व्लॉग देखने आते हैं, उसके लिए आप सभी का दिल से आभार प्रकट करती हूँ। सुबह का समय है, आप सभी को सुबह की राम राम जी, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग।
चलो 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 चलो।
अपने नीचे ना मेरी जो बालों में लगाने वाली स्क्रंची है उसको दबा के लेटा हुआ है। सुबह सुबह सो के उठ के कितना खुरापाती दिमाग है उसका। चलो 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 चलो, उठो उठो, खा ले। आज इसी को खा के पेट भर, आज नाश्ता करने की जरूरत नहीं है, खा ले। एस्ट्रो स्क्रंची ले लेता है मेरी, इस वजह से मैं यहाँ सुखाती हूँ। ये देखिए ये सूख गई है, ये रखूंगी। अभी आ, मैं यहाँ पे थोड़ा सा रेडी हो रही थी, तब उसने एकदम से फटाक से एकदम उठा लिया स्क्रंची। और अगर छीनेंगे उससे तो पूरी खा लेगा, और नहीं छीनेंगे तो चबा चुबू के छोड़ देगा। इसका ये।
सो नहाने के बाद मैं एक ही हाथ से जैसे तैसे पूजा के बर्तन धोए, सारा साफ़ सफाई किया, भगवान का दिया तो जला लिया ईश्वर की कृपा से। तो ईश्वर की इतनी कृपा है कि आराम से उठ बैठ रही हूँ, खा पी रही हूँ। बस उंगली की जो थोड़ी तकलीफ़ हो गई है सो वो भी पहले से बहुत अच्छी है और अब तो बिल्कुल सही हो ही जाएगी। यहाँ बैठ के कर लिया था नाश्ता। तो आंचल के बर्थडे में आया था बाहर से ढोकला भी, तो बस वो दो ढोकला बचे हुए थे जो मैंने नाश्ते में खाए हैं। और उसके बाद में सबसे पहले यहाँ बैठ के मैं ले रही हूँ एंटीबायोटिक, तो दो टाइम की चल रही है ये और इससे आराम भी है। फिर संध्या मासी को मैंने बुला लिया था, तो अभी फ़िलहाल एक दो दिन से वही मेरे साथ पूरा खाना बनवा रही हैं, ज़्यादातर काम वही करती हैं क्योंकि अभी उंगली में पानी लगाने के लिए कम से कम चार दिन बिल्कुल मना किया है। तो बस वो तो मैं ये वाला रिस्क मैं बिल्कुल नहीं ले रही हूँ, तो वो बना देती हैं, उनको पता है कि हमें कैसा खाना खाना होता है। और बहुत सी चीज़ें ऐसी है जो उनको नहीं आता है बनाना, तो फिर मैं रेडी करने के लिए सामान बोल देती हूँ, मसाला वगैरह तो मैं ही बना लेती हूँ। तो ये बुधवार को ही मिल रही हूँ मैं आपसे। तो बस बनाया था लहसुनी पालक पनीर जो होता है तो वो बनाया था, और फ्राइड राइस बनाई थी। तो ये बचे हुए चावल की फ्राइड राइस नहीं है, मन था आंचल का खाने का तो अलग से चावल बनाया पहले सुबह ही सुबह, और बस उसके बाद बनाया मैंने फ्राइड राइस। तो यहाँ सरसों का तेल गरम हो गया तो जीरा डाल दिया था और पाँच से छः कली लहसुन की छोटे टुकड़ों में काट के डाल दी थी। लहसुन को पूरा गोल्डन ब्राउन नहीं किया है, बस ये पालक को पीस लिया था, दो हरी मिर्ची डाल के वो डाल दिया है। तो ये वाला पालक पनीर काफ़ी जल्दी बन जाता है और जैसे ही मैंने पालक डाला है बस वैसे ही मैंने पनीर भी डाल दिया है। ये अमूल पनीर है इसलिए मैंने पहले डाल दिया है। अगर आप ग्रोसरी शॉप से लेकर के आते हैं और नरम रहता है पनीर, तो जब सब्जी बन जाए तो दो मिनट बाकी रह जाए गैस बंद करने में, तब आप पनीर डालिए। और फ्राई करके डाल रहे हैं तो पहले भी डाल सकते हैं, मैंने फ्राई नहीं किया है, हल्की सी हल्दी डाली है, मिक्स करके ढक दिया था। और पाँच से छः मिनट के बाद ही मैं कढ़ाई का ढक्कन खोल रही हूँ, स्लो गैस पे ढक दिया था। बस ये सब्जी बन के रेडी हो गई है। बहुत जल्दी बन जाती है, बिल्कुल डिफरेंट और बढ़िया वाला टेस्ट आता है इसमें। तो ये बनाई थी शाम के लिए, क्योंकि संध्या मासी को बुला भी लिया था और साथ में काम करवा रही हैं। वैसे भी मैं शाम के लिए एक सब्जी बनाती हूँ और उंगली में तकलीफ़ है तो तो फिर पूरा काम करके रख लो वही सही है। तो यहाँ ये सब्जी बन गई थी और उसके बाद में फिर बड़ी वाली कढ़ाई मैंने चढ़ाई है, इसमें डाला है रिफाइंड ऑयल।
और रिफाइंड ऑयल शायद मैं तीन से चार महीना या पाँच महीने में एक बार यूज़ करती हूँ, वो भी थोड़ा सा। तो ये बहुत समय के बाद मैंने डाला है, वो भी ज़रा सा डाला है। और इसमें भी मैंने डाला है लहसुन। सो लहसुन को डाल के मैंने गोल्डन ब्राउन नहीं किया है, बस हल्का सा सौते किया है और ऊपर से डाल दिया है। ये एक ही प्याज आप समझ लीजिए, तो बस लंबाई में कट करके डाली है और प्याज को भी गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्की सी ये सॉफ्ट हो गई है। उसके बाद में जितनी भी मेरे पास सब्जियां थी, गाजर है, बीन्स है, पत्ता गोभी, साथ में मैंने इसमें मटर भी डाला है। तो आप अपने पसंद की कोई भी वेजीज डाल सकते हैं, आप मशरूम भी डाल सकते हैं, इसमें बहुत अच्छा लगता है। और लहसुन का छौंका मैंने इसलिए लगाया क्योंकि मेरे पास एरोमेट पाउडर नहीं था। अब एरोमेट पाउडर डालने से क्या है कि जो चाइनीज़ डिश होती है उसमें बिल्कुल चाइनीज़ फ्लेवर आता है, तो अच्छा टेस्ट आता है और वो सेफ़ भी है। अजीनोमोटो बिल्कुल भी इस्तेमाल मत किया कीजिए, एरोमेट पाउडर is safe. तो बस इसको एकदम हाई फ्लेम पर भूनते हुए सब्जियों को मैंने भुना है और देखिए आप, ऑयल बहुत ही ज़्यादा कम है, बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा है। और ये इतने चावल बनाए थे तो ये इस वजह से थोड़ी ज़्यादा फ्राइड राइस मैं बना रही हूँ, क्योंकि मेरी मम्मी पापा को फ्राइड राइस बहुत पसंद है, वेज फ्राइड राइस। और संध्या मासी को भी मैं जो भी खाना बनाती हूँ वो भेजती हूँ, क्योंकि वो भी अपनी बंगाली डिश में से जो भी बनाती रहती हैं वो मेरे लिए टिफ़िन में लेकर के आती रहती हैं। तो इस तरीके से हम सब ने ही ये फ्राइड राइस खाई थी और शाम के लिए पालक पनीर हो ही गया था। और रात के समय में इतनी रोटियां लगती नहीं हैं, फ़िलहाल जब से उंगली में तकलीफ़ है तब से आंचल बना लेती है रोटी। सो बस वेजीज़ हो गई थी तो उसके ऊपर से मैंने चावल डाला है, गरम मसाला, ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर और नमक अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है और फ्राइड राइस बन के रेडी हो गई थी। धूप निकली नहीं सुबह से, बारिश टिपिर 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 चालू ही थी। तो बस ये अचार को इसी तरीके से थोड़ा सा मैंने हिला दिया है ऊपर नीचे करके और फिर रख दिया है। अब धूप आए तो बालकनी में रख भी दूँ, क्योंकि वो जो मैं अपना वाला अचार बनाती हूँ उसको तो मुझे धूप में रखना ही होता है। और इस वक्त तक मेरा सारा ही काम हो गया था।
ए चीची, ए बेटा जरा आप मेरा ये उंगली में थोड़ा बेटाडीन से साफ करके दवाई लगा दे जरा, काम हो गया है मेरा।
और अब मैं आपसे मिल रही हूँ शाम के सवा चार या साढ़े चार बज रहे थे। तो उठ के पहले मैंने मुंह हाथ धोया है और उसके बाद मैं गैस पर एक साइड में मैंने चाय भी चढ़ा दी और मम्मी को मैंने कॉल कर दिया था कि आ जाइए साथ में चाय पीते हैं। तो बस तब तक मैंने टीवी चला रखी थी और टीवी भी देख रही थी और यहाँ चाय भी एक साइड में बना रही थी कि जब तक चाय बन जाएगी तब तक मम्मी आएंगी। बट मम्मी आई हैं तकरीबन शाम के छः बजे।
तो फिर मैंने कॉल किया तो मम्मी ने कहा कि अभी मैं मतलब शाम की जो संध्या बाती है वो सब मैं करने के बाद ही आऊँगी। तो फिर मैंने अपने लिए जैसे चाय छानी थी तो फिर मैंने तो पी ली थी क्योंकि काफ़ी लेट हो गया था मम्मी को। और आंचल ने भी बोला था कि आज मैं भी चाय पीऊँगी, तो काफ़ी समय के बाद फिर उसने भी चाय पी। वैसे बच्चे ज़्यादा पीते ही नहीं हैं चाय, ठंड में कभी कभार मांग ले तो बात अलग है, और कभी कभार उनका मन हो जाए तो पी लेते हैं चाय। बस फिर आराम से अपना चाय का कप लेके मैं बैठी हूँ और टीवी मैंने पहले ही से चला रखी थी, तो यहाँ मैं सुन रही थी सत्संग। और ये सत्संग सुनने के बाद में मतलब एक सवाल मेरे मन में आया है कि फीमेल यानी कि औरतों के लिए सारे नियम अलग क्यों? मतलब हद है कि कैसी सोच है इंसान की। बस यही मन में आ रहा था कि ये क्या है।
मैं सत्संग सुन रही हूँ, अक्सर मैं सुनती रहती हूँ टीवी में, जैसे फ्री टाइम में बैठ के अच्छा लगता है मुझे। तो ये जो मैं सत्संग सुन रही हूँ इसमें जो टॉपिक है वो है कि अगर कोई पत्नी मतलब वो विधवा हो जाती है, पति मर गया है, तो अगर वो साज श्रृंगार करती है, सज धज के रहती है, तो सौ गायों को खिलाने का जो पुण्य होता है उससे हजार गुना ज्यादा वो पाप की भागी हो जाती है। ऐसा बता रहे हैं कि अगर पति मर जाता है तो बिल्कुल इस तरह से रहना चाहिए कि लोग आपको देखे समझे कि पागल है, ना सजना ना संवरना ना ढंग से रहना, मतलब इस तरह से रहना चाहिए। मतलब क्या सोच है मैं नहीं समझ पा रही हूँ इसको। चलिए एक बार को मान लेते हैं कि पति मर गया, विधवा हो गई औरत, तो उसको साज श्रृंगार नहीं करना चाहिए, बिंदी लिपस्टिक लाली नहीं लगाना चाहिए। और पत्नी के जिंदा रहते रहते जो पति है वो दूसरी औरत के साथ में दुष्कर्म करता है तो उसको मतलब कौन से लेवल का पाप का भागी है वो। सब सोच का फर्क है। पति मर गया तो बिंदी नहीं लगा सकते, लिपस्टिक नहीं लगा सकते, अपने मन का कुछ पहन नहीं सकते, अच्छा खा नहीं सकते, ऐसा इसमें बता रहे हैं। और पत्नी मर जाती है तो पति दूसरी शादी करने में इतना सा भी टाइम नहीं लेता है, दो तीन महीना गए भाई दूसरी शादी करके ब्याह के दूसरी नई नवेली दुल्हन ले आए, वो ठीक है, वो सही।
और पत्नी के जिंदा रहते, साथ रहते दूसरी औरतों के साथ जाके कुकर्म करे, दुष्कर्म करे, छुप छुप के मिले, उसको धोखा दे, वो सही है। क्या दुनिया है, क्या सोच है। <laughs> मैं वही सुन रही हूँ, हद है। कैसी कैसी सोच है लोगों की। मतलब बोलने में तो कुछ जाता नहीं है ना, मुंह में तो टैक्स नहीं है ना, तो जो मर्जी है वो बोलो। हद है भाई। इस टॉपिक पे आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में शेयर जरूर कीजिएगा। मेरी तो जो राय है वो मैंने आपको बता ही दी है। चीची, ये दो बार उठा ले, इसको तय करके रख।
और इस टाइम पे हो गया था अंधेरा, तो बस मैं निकाल रही हूँ सुबह पहनने के लिए साड़ी, क्योंकि मैंने ही मम्मी को बोला है कि बहुत टाइम हो गया है मैं मंदिर गई नहीं हूँ। और बैकुंठनाथ मंदिर में अंदर जो गर्भगृह है तो वहाँ साड़ी पहन के जब जाते हैं तभी अंदर एंटर करने देते हैं। तो बस मैंने निकाल ली और ये साड़ी मेरी फेवरेट साड़ी है। ये कॉटन लिनन साड़ी जो होती है वो है, तो एक ही बार मैंने इसको पहना है, तब से ये रखी हुई है। बहुत ही प्यारी साड़ी है, कलर बहुत अच्छा है और क्वालिटी साड़ी की बहुत अच्छी है। वैसे भी लिनन कॉटन, हैंडलूम कॉटन, ये सब साड़ियाँ मुझे मतलब जल्दी ही पसंद आ जाती हैं, काफ़ी अच्छी लगती हैं मुझे और पहन के काफ़ी डिसेंट लुक भी आता है। तो इसका ब्लाउज़ भी मैंने निकाल लिया। आप देखिए कैसी ट्रेजिडी है कि मैं साड़ी इतनी कम पहनती हूँ कि इस साड़ी के मैचिंग का मेरे पास में कोई भी पेटीकोट नहीं मिला मुझे। एट लास्ट मैंने बिल्कुल डिफरेंट कलर का पेटीकोट निकाला है। चलिए निकाल तो लिया, अब सुबह पहन के देखूंगी कि अगर इसमें बिल्कुल ट्रांसपेरेंट वो पेटीकोट दिखेगा अलग कलर का तो फिर साड़ी ही चेंज कर दूंगी। <laughs> ये मतलब डिसएडवांटेज है कम साड़ी पहनने का कि पेटीकोट का कोई कलेक्शन मेरे पास है नहीं। अब की बार जब बाज़ार जाऊंगी तो चार पांच कलर के पेटीकोट ले लूँगी जो सब में ही चले जाएं। तो बस ये कर ली थी मैंने सुबह की तैयारी। तो चलिए इसी के साथ आ गई हूँ इस वीडियो के एंड पर। मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thanks for watching guys, love you, take care, bye bye. Video अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।